हेलो बच्चो कैसे हो सब लोग होफुली सब बहुत अच्छे होंगे और पढ़ाई बिल्कुल जबरदस्ट चल रही होगी है ना नहीं सर वही हाल है जो पिछली बार था ठीक है तो बेटा थोड़ा सा पढ़ना स्टार्ट कर दो आई नो आप लोग मेहनत कर रहे हो बट धिर हो ब indispensable हो जाये अंग्यमत तो आज हम आए हैं येक्ट्र स्टइटिक्स का फॉर्थ लेक्ष्य Alrighty जिसमें हम आज पढ़ेंगे उल्यक्ट्रिक डाएपोल क्या होती है एकठी डाएपोल के कारण इल्यक्ट्रिक फिल्ड कैसे होगी तो से के क्लेंगे फिर इल्यक्ट्रिक बिल्कुल असान ठीक है तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किया स्टार्ट करते हैं इलेक्ट्रिक डाइपोल के दोनों कंसेप्ट लेट्स स्टार्ट कुछ tool词 पड़े थे कुछ features पड़े थे लिसको इसने वु घेलिए नहीं देखी je पहले वह वीडिओ देखें उसके बाद इस वीडियो को देखना बढ़ है यह वह है lecture नमबर 3 एलेक्ट्रो स्टेटिक्स का laser नमबर 3 मेरी playlist में मिल जाएगा है या आप सर्च करें इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन सिग्मा कोचिंग क्लासिस तो आपको गूगल पर मिल जाए तो आज हम स्टार्ट करें हैं इलेक्ट्रिक डाइपोल अब यह एलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता है कि माल लो हम पहले बात कर रहे थे कि दो चार्ज इस पड़े होते थे आसे यार कुछ डिस्टेंस होता था हमके बीच में आर्ड स्कूर ठीक है बड़ एक्ट्रिक में कभी कि चार्ज होगा इक्वल और उपजट चार्ज माल लो चार्ज है एक्वल और उपजट मतलब क्यों और माइनस क्यों जब यह पड़े होंगे गहीं आसपास तो यह बड़े क्लोजली पैक्ट होंगे मालनों बहुत क्लोजली पैक्ट हों बहुत पास पास पड़े हों जब यह पड़े होंगे तो बहुत पास पास पड़े होंगे तो जो इनके बीच का डिस्टन्स होता है इनके बीच का जो डिस्टन्स होता है इसको हम बोलते हैं 2L, centre to centre का 2L हम इसको बड़ा बना कर दिखाता हूं, ठांकी आपको समझ में आए अभी कैसा नहीं समझ हूं? जब दो चार्जिस बहुत पास होंगे बहुत पास पड़े होंगे ठीक है जैसे दो चार्जिस मैं दूर बनाकर दिखा रहा हूं समझाने के लिए प्लस के उचार्ज ये माइनस के उचार्ज जो बहुत पास पड़े हैं तो इनके center to center का distance होगा 2L, उसको ऐसा ही लेते हैं यह क्या, सेंटर से इधर का L और इसके सेंटर से इधर का L, ऐसे डिनोट करते हैं इसको डाइपोल, ऐसे डिस्टन, इसको 2L ही माना जाता है, बुक्स के अंदर भी आप भी 2L माननी, आप बोलोंगे आल मान सकते कोई क्यthकत नहीं मान दो the higher Cheesecentered के अब मैं अधिक तो हम असान चीज़ करेंगे तो डाइपोल क्या होता है यह होता है चार्ज इंटु इंटु डिस्टंश बिट्विन डिस्टंश बिट्वीन 2 गोडिए चाहर्द इस और यह जो तूचार इस है यह याद रखना ये इक long annual एंड ऊपज़ेट होने चाहिए इक प्लस क्यों माइनस क्यों तो एसा नहीं होगा यह प्लस क्यों Q into 2L ठीक और यह यह जो डाइपॉल है ना यह वेक्टर कॉंटिटी है तो इसकी डारेक्शन भी होगी तो इसकी डारेक्शन भी होगी तो इसकी डारेक्शन क्या होगी इसकी डारेक्शन होती है नेगटिव चार्ज से पॉजटिव चार्ज की तरफ डाइपॉल की डारेक्श नेगटिव से पॉजटिव तो डाइपॉल की डिरेक्शन होगी यह पी की डिरेक्शन उसका मेगनेट्वीड होगा क्यों इंट टू एल लेको चार्ज तो दोनों क्यों है प्लस माइबनेस हम एक वेल्ली उठा लेंगे इसका मेगनेट्वीड क्यों ओर इनके बीच का मीटर याद रखना कूलम मीटर इसको इसा डेनोट करता है वीइटरी ये क्या है? डायपोल की इनिट है इसकी डायपोल की इनिटे समझा है या डायपोल ठीक है अब हम बात करें गयार कि डायपोल electric field due to a Dypoll. डायपोल के कारण क्या il lektric field होगी डायपोल के कारण क्या electric field होगी, तोट्रिक फील पोल के कारण क्या electric field होगी, electric field due to a dipole इसको दो cases में बांटेंगे Careversion electric field, due to a dipole, due to a dipole जा इसको दो cases में बांटेंगे, एक बांटेंगे हम him electric field निकाल लेंगे, on the axis, on the axis, on the axis जॉइनिंग तू चार्जिस कि अगर उनकी एकसिस के ओपर कहीं कोई पॉइंट के पर एक्रेटिक फिल्म जैसे यह ति एक चार्ज यह था दूसरा चार्ज प्लस क्यों माइनस क्यों तो यह इनकी एकसिस जॉइनिंग है इनके बीच का distance यह रहा क्या यह center से यह L center से यह L सही है अब इनकी axis पे कहीं भी किसी भी point पे कहीं भी कहीं भी मैं मानेता हूं यहाँ पर x distance में मेरे को axis के उपर point इसी axis पे होगा इधर भी हो सकते हैं यहां भी हो सकता है उस axis पे electric field कितनी होगी उस एक्सिस पे electric field कितनी हो वही हम ऐसा करते हैं इसको प्लस ले लेते हैं इसको मैमिस लेते हैं कोई फ़र्ग ने पढ़ने वाला जस्ट वैसे करता हूँ ठीक तो मैं क्या करता हूँ इसके center से यह रहा center इसके center से x distance दूर यह इस एक्सिस पे इसके center से बिएख बिषद से एक सी दिस्टन्स दूर्ण प्यठक में पोइंट 507 प्यक्ट के उपपर इन दोने उसके कारण मनौ दो यह फर्स चार्ज यह सेकंड चार्ज तो उस पॉंट में इस पॉइंट जांगा मैं सतुपर इस तुम अगी तो यह ologically कि स्केकर इसके ओपर कैसी फिल लगेगी समझो इस इस चार्ज के कारए उसके ओपर कैसी फिल लगेगी ज़oga इसके कारए यह यालेक्टरिक फिल इदर को होगी ई यवन नहीं होगी पॉजिटिव से नेगटिव टरफ जाएगी तो व्ग और अब्रणित प्रोजटीव धोगी दूसरी लils लगेगी ऐसे ईडूर इस पर भागने की कोशिश करेगा और इसके उस ते दूर भागने करे मैं तेस्ट चार्ड निकालने के लिए क्या करते थे हम वहां पर पौंट निकालनी थी ठीक है फिर मिदेँ तरहीं कि और होती है पॉज़ेटीग कि तरह आती है मतलब पॉज़ेटिव से अवे भागती है नेगटीव की तरफ जाती है तो यह पॉजटिव से भागेगी एक इसकी तरफ भागेगे इसा कि तरफ भागेगे से कितनी होगी इसक इंदर खाल और तो नेट लेक्टरिक सकतार है तो जब इससे पास पड़ा हॉच्छ जादा लगाएगा तो जो ऌर田 इसके पास पड़ा है ये सब सब्सक्राइब़े इसके भांद है भीcellentा क्मारी है तो मैं बोल सकता हूं यह बैस के यह ठीक है, electric field की value रख दो, electric field क्या होती है, electric field क्या होती है, electric field होती थी, kq by distance between them, जो charge जिसकी electric field निकालनी है, वो charge रखो और उससे distance रख दो, e2 क्या है, ये है, ये बड़ा दूसरा है, इसका रखो, e2 क्या होगा, kq by distance between them, किस charge है, इसके और इसके बीच में, देखो ये l, ये x, को स्कूराइ एक्स माइनस एक्स ब्लस ल को सुमंझ में आया ल्गा स्कूराइब माइनटी स्में आया इसको सॉल्व करड़ों शॉल्व है इसको इसे लो इसका लियो है här माइनस एक्स ल्त और यह हो जाएगा के क्यू माइनस टू एक्सल माइनस एक्सक्यू पलास लू एक्सल plus 2XL minus X square plus L square minus 2XL तो क्या होगा है यह minus हो जाएगा यह और यह और यह और यह कट जाएंगे divided by X plus 1 का square इसको रख दो X square plus L square plus 2XL X square plus L square plus 2XL अच्छा यह minus होगा तो यह क्या हो जाएगा क्यों into 4XL 4XL divided by X square plus L square plus 2XL अच्छा इसको ऐसा भी कर सकता हूँ A minus B, A plus B इसको ऐसा भी कर सकता हूँ A minus B, A plus B A minus B, A plus B क्या होता है A square minus B square A square minus B square इसको ऐसा लिख सकता हूँ A square, A minus A square minus B square A square minus B square का square A plus B, A minus B को A square minus B square लिख सकता हूँ इसका और square है तो यह कर दिया तो क्या है KQ into 4XL upon X square minus L square का whole square समझ है? अच्छा अब एक और चीज़ देखो हमने अभी डाइपॉल मुमेर निकाल दा था वो क्या था? P is equal to 2Q into L 2Q into L या Q into 2L ऐसा लिख लो यह distance है, यह चार जेसा अब देखो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ K into Q into 2 into 2 into X into L upon X square minus L square ठीक, सही है? ओके, इसको रब गर देते हैं इसको करते हैं अब यह देखो है 2L, 2L क्या बनेगा? 2L into क्यों यह रहा? यह 2 into L और यह क्यों यह क्या बन जाएगा? P, तो मैं इसको लिख सकता हूँ 1KP into 2KP into X divided by X square minus L square का square L square minus X square minus L square का square ठीक है? 2KPX और यह आई आई आपकी यह क्या आई आपकी? electric field due to a dipole electric field due to a dipole अच्छा है एक और बात धिया लखो यह जो X होगा ना और यह जो L होगा देखो L तो दो चार्जिस बहुत पास पड़े हैं तो L distance तो बहुत कम होगा यह बहुत पास पड़े हैं उसका भी हाफ है और मैं किसी दूर पॉइंट पे electric field निकाल लूँगा तो X और L में से L बहुत छोटा हो जाएगा तो L बहुत छोटा हो जाएगा तो मैं L को इगनोर कर सकता हूँ तो मैं मालूँगा L tends to zero और चार्जिस बहुत पास पड़े हैं उसका square करूँगा तो बहुत छोटा लगेगा बहुत छोटा लगेगा और X तो बहुत दूर पॉइंट निकाल रहे हैं उस axis में अगर ऐसा होता है मतलब जरूरी नहीं है हर केस में होगा अगर ऐसा हो जाए 90 परसंट ऐसा हो जाएक अमेरिकल्स में तो अगर मैं इसको zero रख दूँ तो बचेगा केला X तो इसका formula के भी बनता है E net is equal to 2 K P X upon upon X का square तो X का square और उसका square X4 X raised to the power 4 एक काम करना अच्छा यह X से यह X कट जाएगा तो इसको ऐसा भी लिख लो E net is equal to 2 K P by X यह जादा याद रखना अगर X बहुत बढ़ा हो जाए L के comparatively यानि कि यह बोले हो कि दो चार्जिस पड़े हैं कितने मान लो false, 2 mm का distance and 2 chicos are और बोले कि किसी पॉंट पर इसकाERO6 दिकार यह लो संटीमिटर में हैं तो यह संटीमिटर मृमिलिमिटर के वह वह बढ़ा है संटीमिटर छोड़ो बोले कि वह 100 संटीमिटर है तो संटीमिटर मृमिटर में 100 संटीमिटर बहुत फर्क हो दो नों में बहुत ज्यादा डिफरेंस हो क्लियर है के तो पता है ना क्या था यार के था वही 9 इंटू 10 देश्टूबर 9 न्यूटन मीटर स्क्वेर पर कूलम स्क्वेर याद होगा ये फ्री स्पेस और वेक्यूम के लिए वैली होती है ओके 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 तो इसको लिखते हैं ये एक्सिस पर आएगा तो इसको बुक्ष में एक्सिस भी लिख रखा है एक्सिस इकॉल टू डिस क्लियर है समझ में आया नोट कर लिया रब कर दू कर दो सर कर दो कर दो हम तो खुद त्यार बैठे हैं कि अब रब कर दो और हमें मौका में जाए क्या करने का पड़ाई छोड़ने का ठीक है ओके तो अगला टॉपिक है अगला टॉपिक है अगला कंसेप्ट है इसी का कि अब हम एलेक्ट्रिक फिल्ड यूट वा डाइपॉल निकाल लेंगे उसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर उसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर क्या होता है यह चार्ज यह चार्ज यह प्लस माइनस क्यों यह प्लस क्यों इनकी एक्सिस रही है इनका सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस एल एल सही है अब यह जो आपको इस पॉइंट पहले दो इस एक्सिस के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर कहीं पॉइंट लिया समझ में आ गया होगा पक्का अचाब देखो यह एक्सिन अबबे डिग्री तो इन दोन्नों का डिस्टेंस कितना होगा यह हो जाएगा एक्स्क्वेर प्लस एल स्क्व इस चार्ज केकान में कितने एलेक््टिक फिल्द आई निगा लो गहें नहीं निकाने हैं यहां टस्ट चार्ज रका तो उधाने लेक्टिक फिल्द शसके तरफ की तरफ हां। इसकी लेक्ज़ वे चैनल को अधर को ऊब्速 कीदू और शेकर इधर को होगी यह नहीं या बोल दो आप यवन होगी ऐसे और इटू होगी ऐसे और इसका रिजल्टन्ट होगा यह इनेट मेरे को यह निकार लिया है यह अंशर आजय गाए यह प्रपेंडिगुरबाय सक्टर पर समझ में आया तिक यह इसके करद एक इदर और नेट ऐसे आएगा चलो ट् यह है यह रा है यह जो एंगल बनेगा थीता यह जो अन घय जो पने तो आप बेस यह बेस तो यह ऻयोग देख यह तक दो dai हRA कि इतनी बास समझ में आगी होगी चलो आगे चलो एवन निकालो ऑच्छा एवन निकालो इसके कारण जो इधर को होगी क्या होगी क्यों बाए डिस्टंस बिट्विन तर चार्जी से वो है x square प्लस l square का अंडर रूट का square सही है जी यह तो even आई ऐसे ही यह इससे कड़ जाएगे यह आएगा क्यों अपॉन x square प्लस l square अच्छा e2 क्या होगी e2 भी यही होगी क्यों अपॉन अंडर रूट x square प्लस l square का square तो इसमें भी एकड़ जाएगा तो यह भी आएगी क्यों अपॉन x square प्लस l square देखो even भी उतनी आई अब दोनों अलग अलग direction में है आए मैं तो बोलना 90 degree पे आई अलग अलग direction में मेरे को इसका resultant निकालना कैसे निकाल लोगे देखो इसको बाहर निकालता हूँ मैं आए इसको बाहर निकालता हूँ देखो यह देखो इस वाले को बाहर निकाल रहा हूँ मैं यह मेरी e1 है यह मेरी e2 है e1 और यह मेरी e net है यह मेरा है theta प्रीट यह मेरा है तीटा यह नश्य को दिखो यह नोट है तो यह वाली होगी ओकर यह भी होगी को तीटा यह यह तो यह जा रही है जाएगा अब यह इधर को है यह उधर को है तो यह थोड़ी कटेंगे तो क्या हो जाएगा इन दोनों को एड़ कर दूंगा इन दोनों को एड़ कर दूंगा तो इनेट कितनी होगी इनेट कितनी हुई 2e cos theta 2e cos theta e के आइसे में e क्या e 1 और e 2 same है e को रख देंगे theta तो पता ही हैवको यह theta है तो e net कितनी आएगी e net कितनी आएगी 2e cos theta अब यह e क्या है यह e 1 और e 2 के बराबर है क्योंकि दुनों सेम है यही e 1 e 2 यही तो e है ठीक है यह e 1 cos theta हुई यह e2 cos theta हुई, यह e1 sin theta हुई, यह e2 sin theta हुई, बट यह e बराबर तो यह कट गए, बट यह add हो जाएंगे e net के लिए, ठीक है, तो यहाँ पर रखो, क्या रखो, 2 into e कितना है यह, upon x square plus l square into cos theta, into cos theta, अच्छा आप देखो, मुझे बताओ cos theta इस ट्रेंगल में क्या होगा, cos theta होत बेश देखो, बेश है यह e1, हाइपोर्टनी जज़ यह, यह है, under root x square plus l square, यहाँ पर put कर दो, कहाँ पर, इसकी जगा वो रख दो, रख दो, 2 k q upon x square plus l square into l upon under root x square plus l square, सही है, अब देखो, 2 q into l, 2 q into l हो जाता है, 2 q into l, यह दिख रहा है ना, camera में, दिख रहा है, 2 k, 2 q into l हमने निकाला था, p तो इसको लिख सकता हूं, p into k upon, यह इसका हो गया, 1 इसका हो गया, इसको लिख सकता हूं, 1 by 2, इसके lc में ले जोंगा, तो आएगा, x square plus l square, raise to the part 3 by 2, पता ना यार, plus 2 में हो चुके है, यह तो वो axis पे आया था, यह k, p, x square plus l square, raise to the part, under root 3 by 2, under root 3 by 2, अब इसमें भी केस हो गया, एक केस इसमें भी होगा, कि मान लो, अगर x जादा हो जाए, इसके मताबिक तो l बहुत चोटा है, l को ignore कर देंगे, l का अगर बहुत चोटा हुआ, अगर x tends to, बहुत जादा हुआ, l के respect म तो l tends to zero, इसका उन्दर अगर यह क्या आएगा, e perpendicular by sector क्या आएगा, p, k, p, upon, यह तो zero, तो x square raise to the part, 3 by 2, तो 2 से 2 गट गए, तो बच्चा x, q, यह equation भी note करो, अगर बहुत फरक हो, तो यह गरो, देखो यह तो याद रखी लो, यह तो हर जग है valid है, कम होगा, तो इसको यह नहीं पर अटा देना, इसको याद रखने के जुरूत नहीं है, सिर्फ समझा रहा हूं कैसे बना यह, 90% वैसे तो यह equation से लगती है, कि बहुत बड़ा होता है, x, l के respect में, प्रवेंडिगर बाय सेक्टर में उसमें, तो यह ज़्याद रखो है, और वो भी पर concept या हो रहा है, ओके जी, अच्छा एक और concept है, हमारे syllabus में नहीं है, वो boards के syllabus में नहीं है, NEET JEE में concept आ जाता है, मैं आपको derivation नहीं करवा रहा है, मैं आपको just उसका formula लिखवा देता हूं, कि क्या formula है, पूरा प्रूव नहीं करवा रहा, क्योंकि हमारे syllabus में, boards के syllabus में वो नहीं है, अगर paper में question आ जाए, तो formula तो लगा ले, अचा यह बोलता है, कि इन दो के लावा, एक और point आता है, कहीं पर भी पूछ ले, अभी तो हमने axis पे पूछा था, यार देखो, axis पे पूछा था, इस axis पे कहीं भी ऐसी, और इस पर बेंडिगलो बाइस अक्तर, अभी बोलता है, note कर लो, derivation नहीं करवा रहा, आप सिर्फ formula याद रखें, और उसको लिख लें, उसका formula होता है, kp by x cube, under root 3 cos square theta plus 1, any point, इस पे, इस पे, देखो, यह formula in axis और इस पे भी valid होगा, axis और उसके लिए भी यह formula valid होगा, theta बदल जाएगा, तो यह उस पे भी डाल दोगे, बट उसके लावा को असान formula वो याद रखो, ठीक है जी, kp by x cube, 3 cos square theta plus 1, किसी भी point बे, axis और perpendicular by sector के लावा कहीं भी point होगा यार, electric field नकालने को बोला जाएगा, तो यह formula लगा लेना, चले इसमें, तो हम सिरफ boards की त्यारी कर रही है, जेए नीट में इसका question आ जाता है, book के अंदर इसकी derivation होगी, ncrt में नहीं होगी, किसी और books में, परदीब बगारा में होगी, तो देख लेना, जरूरत नहीं है, अब बात करते हैं, अगला topic, torque on a dipole in an electric field, इन an electric field, यह कहते हैं कि जब किसी dipole को एक electric field में रखेंगे, तो उसके पास torque आ जाएगा, कैसे आ जाएगा देखो, एर यह देखो, यह electric field है, constant electric field है, भी तो बराबर electric field, e, मैं इसमें dipole रखता हूँ ऐसा, दो चार्डिस, यह चार्ज, यह चार्ज, इनके बीच का distance 2L, सभी है, यह angle बनाएगा electric field के साथ theta, theta is angle between electric field and dipole, याद रखना, यह theta है, जो डाइपॉल पड़ी है, और जो electric field है, उसके बीच का angle है theta, ठीक है, अब देखो, जब भी कोई charge यह electric field में पड़ा होगा, तो उसके पर एक force लगती है, याद होगा, कोई भी charge electric field में होगा, तो उसके पर force लगती है, क्यों into e, याद है, याद है, याद है, सर या भूजव्, यह यह मानलो यह नेगटीव यह है यह याद होगा अगर चार्ज पोजिटीव होता है तो सेम डिर्यक्षन में एलेक्टरिक फील्लक्राइचं लाद इसको बोलते हैं टॉर को फोर्स लगाएगी और यह भी देखो क्लॉक वाइज तो इसको दोनों को गुमाना श्राट अगर यार वैसे तो देखो तो अगर मैं सोचा जाएए एक फोर्स इधर एक फोरस इधर तो फोर ही जीरू इलेक्टरिक डाइपोल के अंदर इलेक्ट्रिक फिल्ड में अगर उसकी फ्रैट टु अधर को लगेगा वो भी क्यू ही स्याइं का फर्क होगा बट इछे एक औरक वह होगा वह होगा नेगटिव इधर वाला क्योंकि चार्ज नेगटिव है है ना तो यह प्लस क्योंगी माइनस क्योंगी एफ नेट हुआ जीरो तो याद रखना एफ नेट ओन एंड ओन डाइपोल इन अ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड इस ओल्वेज जीरो नोट करें इसको हमेशा जीरो होगी जब भी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील होगी एफ नेट डाइपोल के पर जीरो होगा समझे रहे हो कैसे एक फोर्स उदर को एक नेगटिव पॉजिटिव की डारेक्षण में लगता है खाओ लेक्ट्रिक फील्ड की डारेक्शन में फोर्स लगता है तो यह दोनों फॉर्स आजाएंगे एफनेट जीरो हो जाएगा इचनी बात समझ में आगी हो ठीक है है च्पैना अब हम बात कर रहे हैं टॉर की देखो यार इस पिर से लगए इस पे हैं यह जीरो है बटे टॉर्क घूमना स्टाट कर देगा शेरो तो है मतलब इसको कहीं मूव निगड़ेगा अपने ही इस पर मोशन दे देगा यह कैसी मोशन देगा टॉर्क मोशन कौन सी घूमना स्टार्ट कर देगा यार सिंपल सी बात है यहां पर ऐसे पड़ा है इसको इधर से की चराओ ऐसे इधर से फोर्स लगा रहा है तो यह ऐसे गौना स्टार्ट कर देगे स्साइधा इसके पास आ जाएगा टॉर्क टॉर्क होती है टॉर्क होती है फोर्स इंटू पर्पेंडिकॉलर डिस्ट्न्स force into perpendicular distance समझो अगर यह L है देखो यहां से यह center से center L यह center से center L 2L को भूल जाओ भी गली है वने अलग-अलग कर दिया ठीक है अब यहां से perpendicular गेड़ होगे ऐसे यहां से perpendicular गेड़ हो यह यह हुआ theta ठीक यह हुआ L देखो यह होगा L sin theta और यह होगा L cos theta होगा नहीं होगा यह resultant है इसका vertical component यह है यहां से निकाल दूब लोग को यासे यह L है यह theta है तो यह L sin theta कहलाएगा और यह L cos theta कहलाएगा तो force लग रही है यह F perpendicular distance हुआ यह इस force का perpendicular distance ही है वो क्या है L sin theta टॉर कितनी आई F into L sin theta अच्छा F क्या होता है यह बिलिदे लो F होता QE into L sin theta टॉर का यह है इस पे भी टॉर की ही आएगी यार यह तो number one पे टॉर का है इस वाले चार्ज पे positive पे यह two वाला है negative इस पे निकाल लो उस पे कितनी आएगी उस पे कितनी आएगी अच्छा यह force किदर को होगी यह torque किदर को होगी ऐसे clockwise होगी इसको निकाल लो इसकी torque भी clockwise हैएगी QE L sin theta से माएगी इसकी भी यह भी clockwise होगी net torque कितनी होगी दोनों clockwise है तो तो tau one और tau two को add कर देंगे सही है दोनों clockwise है तो add कर दो तो क्या होता है डाइपोल मुमेंट तो यह जाएगा पी ई साइन थीटा यह लो भीया जी यह लो यह आई टॉर्क नेट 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 पी ई साइन ठीटा, पी भी, wektor quantity, ए भी, wektor quantity, और ठीटा, उन दोनों, के बीच का angle, कुछ याद आया, नहीं आया, याद सर, तो दिमाग ले लिए हमारे तो, यह नहीं याद आ रहा है, पुरानी बाते कहां से याद रहेंगी, दो vector quantities के बीच में जब हम product करेंगे और product आता था A, B, sin, theta यह कौन सा product था? यह cross product था यह क्या था? cross product where theta is angle between A and B same ऐसा P और E के साथ sin theta where theta is angle between dipole and electric field करवाया था तो इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ tau net is equal to P cross E low, no vector quantities है नहीं लिखना ऐसा यादा को, कोई दिक्कत नहीं है सिर्फ बता रहा हूँ, याद रहेगा यह लोग एक ही बात है A cross B क्या होता था? A, B, sin, theta तो लिख दिया मैंने यादा, दो no vector quantities है scalar product में कहा था, एक vector होती थी एक scalar होती थी, तो scalar product करते थे यह vector है, तो P, E, sin, theta लिख सकता हो लिख सकता हो, लिख सकता हो, लिख दो फिर, नहीं लिख सकता अगर, अच्छा मुझे एक बात बताओ tau maximum को होगा maximum dipole moment कब आएगी maximum dipole moment कब आएगी कब आएगी जब यार sin theta की value 1 हो जाएगी या नहीं जब time theta की value 1 हो जाएगी तो यह P, E into 1 तो maximum dipole moment होगी P, E होगी ना, time theta की maximum value 1 ही तो हो सकती है तो 1 कब होगी, जब theta होगा 90 degree तो याद रखना, जब dipole ऐसे पड़ा होगा, ऐसे और electric field होगी, ऐसे तो इन दोनों के बीच के angle होगा 90 degree तो maximum maximum torque पैदा होगा, maximum torque याद रखना, tau max कितना होगा, P, E P, E P, E minimum torque कितना होगा, अरे जब dipole भी ऐसे पड़ा होगा, electric field भी ऐसे होगी इसका मतलब क्या हुआ, theta क्या होगा 0 theta 0 तो 0 तो torque होगी, होगी नहीं, या, torque 0 होगी P, E, sign, sign, 0, 0 P, E into 0, 0, ऐसे पड़ा, एक force इदर को लगगा, एक force इदर को लगगा, एक force इदर को लगगा, तो गुमेगा, नहीं गुमेगा, तो टॉर्क तो होगी नहीं, थीटा जब, जब theta 0 होगा, तो टॉर्क भी 0 होगा, समझ रहे हो क्यों होगा, इदर से एक इदर से आसे कर ने कि याद रखोगे तो कोई ट्वर्क नहीं होगि सेफार हो लुए क्या मतलब हुआ सिटOkay जब कि जब ढायबाल की डिरेक्षंन ऑपोजित होगी इलेक्ट्रिक सेली की डिरेक्शन के तो थीटा मौनेंगे एक सोस्थी जाएगा आप के सिर्फ जीरो पर एक सोस्थी भी तो है ये तो मुझे पता ना सेम डिरेक्शन हो जीरो अगर बॉस वन में सब कुछ पढ़ चुके होगे अगर अभी बीडा उट जा प्लस वन ख起 के पर नहीं है सर बिल्कुल से नुमेरिकल आते हैं इसके उपर है और फॉर्मुला बेस्ट यह 4-5 फॉर्मुले हैं वैल्ली पूछ लेंगे एक टॉर्क रखा हुआ होगा बताएंगे उसकी या डाइपॉल दिखाओ उस तो उस डाइपॉल पर कितनी टॉर्क आएगी उस डाइपॉल पर कितन बाइबाई